नमस्कार दर्शको वेलकम है आप सभी का एक बार फिर से हमारे सीट्यूब चैनल में मेरा नाम है आशिश गरी और आज किस व्लोग के अंदर हम आपको दिखाएंगे सहारनपूर का फेमस डाक्टर भीमराव अमबेटकर स्पोर्ट स्टेडियम जो की सहारनपूर रेलवे से जस्ट पांसो मीटर की दूरी पर है यानि के दो मिनिट के अंदर आप इस स्टेडियम तक पहुँच जाएंगे चलिए दोस्तों आपको मैं दिखाता हूँ किस प्रकार की खेल प्रतियोगिताएं यहाँ पर होती है और आप कैसे यहाँ पर प्रतिभागी बन सकते हैं दोस्तों साहरनपूर स्मार्ट सिटी योजना के तहट जुडो होल का पूरा फर्स बदला जा रहा है इस होल में फॉल सिलिंग भी की जा रही है माना जा रहा है कि एक साल में ज़्यादा तर कारे पूर्ण हो जाएंगे जिसके बाद स्टेडियम की पूरी सूरत ही बदल जाएगी चलिए दोस्तों देखते हैं किस परकार से बच्चे यहाँ पर प्रैक्टिस कर रहे हैं दोस्तों यह साहरनपूर का एकलोता स्टेडियम है जहाँ पर इस समय स्मार्ट सिटी योजना के तहत इसे और भी अच्छी तरह से नवीनी करन किया जा रहा है यहाँ पर 20 करोड रुपे की लागत से और भी कई नए कारे किये जा रहे हैं पुरानी चीजों को पूरी तरह से बदला जा रहा है ताकि और भी अच्छी तरह से स्टेडियम की रूप रेखा चेंज हो सके दोस्तों वीडियो में भी आप लोग साफ साफ देख सकते हैं कि स्टेडियम में खेलो इंडिया योजना के तहट 7 करोड रुपे की लागत से सिंथैटिक रुनिंग ट्रेक का निर्मान भी कराया जा चुका है ट्रेक के साथ ही ट्रेक के बाहर चारो कोनों का भी सुंद्रिकरन किया गया है यह स्टेडियम की अब तक की सबसे बड़ी उपलब्दी है इसके साथ ही स्विमिंग पूल और बॉक्सिंग होल को भी योजना में जोड़ा गया है परियास यह है कि खिलाडियों को बहतर से बहतर सुविधाय मुहिया कराये जा सकें जिससे कि वह रास्टे और अंत्रास्टे इस्तर पर जनपत का नाम रोशन कर सकें पर अंत्रास्टे वह रहाँ है दोस्तो हमारी पिछली वीडियो के अंदर कई दर्शकों ने कोशन पूछा था कि इस स्टेडियम के अंदर और भी किस परकार की खेल प्रतियोगताएं होती हैं और उन खेल प्रतियोगताओं में कैसे हमारे दर्शक भी प्रतिभागी हो सकते हैं दोस्तों यहाँ पर एथलिक्ट्स, होकी, कुम्फू, बॉस्केट बॉल, जूडो, बेड्मिंटन, कुस्ती इन सभी खेलों की प्रतियोगताएं होती हैं साथ में काफी अच्छे कोच भी गवर्मेंट के दौरा यहाँ पर न्यूक्त किये गए हैं तो आप यहाँ पर सालाना पचास से सो रुपे, दोसो रुपे या तीन सो रुपे यह डिपेंड करता है कि आप किस प्रकार की खेल का चुनाव करते हैं उसके कोडिंग आपका सालाना इतना रुपया चार्ज लगता है इसके बाद आप डिली यहाँ पर स्टेडियम के अंदर आकर प्रैक्टिस कर सकते हैं